बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। asslam o alaikum dosto, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets। अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके जायकों में। तो मेरे दोस्तों, बहुत ज़्यादा पूछे जाने वाली और डिमांड वाली Recipe आज मैं आपके लिए beef kofta की लेके आया हूँ। इसकी कड़ी किस तरह की होती है, इसका मसाला ग्रेवी क्या होता है, kofte कैसे बनाते हैं, डिटेल के साथ एक एक चीज़ आपको बताऊंगा। बहुत इत्मीनान के साथ वीडियो को एंड तक देखिएगा, इंशाअल्लाह आज आपको बहुत ही कुछ मज़ेदार और स्पेशल जानने को मिलेगा। बेसन है हमारे पास यहाँ पे, जिसको हमने अच्छे से पहले छान लेना है और उसके बाद लो से फ्लेम के ऊपर हमने इसको भून लेना है। ये कोफ्तों में यूज़ होता है, लेकिन अगर कच्चा ऐड कर दें तो इसका कच्चापन, इसकी स्मेल अंदर रह जाती है जो जाती नहीं। तो तीन से चार मिनट लो से फ्लेम के ऊपर आपने इसको भून के जब भुने हुए चनों की खुशबू आनी शुरू हो जाए, आपने प्लेट में निकाल लेना है ताकि ये बेसन ठंडा हो जाए। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब kofte या kabab टूटने में प्याज के पानी का बहुत किरदार होता है, तो यहाँ पे हमने प्याज को पहले ग्रेट कर लेना है, बहुत मोटे होल वाला नहीं, नॉर्मल वाला जो होता है उससे, ठीक है। उसके बाद इसमें बहुत ज़्यादा पानी होगा जिसको आपने दबा के हाथों से इस तरह से कंप्लीट पानी निकाल देना है, ठीक है। इससे ये बहुत ड्राई हो जाते हैं। ये देखें तैयार है। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कीमा आपने लेना है बारीक वाला, जो बारीक मशीन होती है ना एंड वाली, आपने कसाई से कहना है कि दो दफ़ा इसमें से किस कीमे को गुजारें, ठीक है। और कीमे में आ, चर्बी भी होनी चाहिए, ठीक है। ये तकरीबन चार सौ ग्राम कीमा था और इसमें सौ ग्राम मैंने चर्बी ऐड करवाई है। अब यहाँ पे हमने इसमें कुछ जो मसाले ऐड करने हैं वो ध्यान से आप देखिएगा, उनके बगैर खुशबू फ्लेवर टेस्ट नहीं आता। चलें जी, प्याज है, तीन प्याज इसमें मैं ऐड कर रहा हूँ और चूँकि उसमें से पानी निकाल दिया तो ये एक प्याज के करीब आपको भी नज़र आ रहे हैं, तीन प्याज से जिनका हमने पानी निकाल लिया था, ठीक हो गया। अब यहाँ पे अदरक लहसुन का पेस्ट आपने पड़ा हुआ यूज़ नहीं करना, फ्रेश। ये तकरीबन डेढ़ टेबल स्पून है, इतना जाएगा हाफ के जी कीमे के अंदर, ठीक हो गया। अगली चीज़ हरी मिर्चें और रेड फ्रेश मिर्च है, ये तकरीबन दो टीस्पून के करीब है। आपने इनको बिल्कुल बारीक चॉप करना है, ठीक है। ये बड़े साइज़ की हुई तो ये जो kofta उसको तोड़ देती है। एक अंडा ऐड कर देंगे, बाइंडिंग का काम करता है और सॉफ्टनेस का भी काम करता है। बाकी ये बेसन जो हमने किया था तकरीबन चार से पाँच टेबल स्पून इसमें जाएगा और साथ ही अब इसमें हम बाकी के मसाले ऐड कर देते हैं। नमक डेढ़ टीस्पून जाएगा, लाल मिर्च का पाउडर भी डेढ़ टीस्पून जाएगा। ये ज़रा ना करारे होते हैं, फीके नहीं होते, ठीक हो गया। चलें जी, अब इसमें ऐड कर देंगे हम खुश धनिया पाउडर वन टीस्पून के करीब काफ़ी होगा। हल्दी हाफ टी स्पून ऐड कर देंगे। ये है हमारे पास ज़ीरा हाफ टी स्पून और थोड़ी सी काली मिर्च भी जाएगी क्योंकि ये गोश्त है। इसमें हम अजवाइन ऐड कर देंगे, एक चुटकी ऑप्शनल है, हल्के से मसल के, ताकि फ्लेवर जो है ओवरऑल सही हो जाए। अब आपने इसकी करनी है मिक्सिंग। अब आप देखें चूँकि हमने इसमें भुना हुआ बेसन ऐड किया है तो ये मिक्सचर पतला होगा ही नहीं, ठीक है। इन केस फिर भी पतला हो जाए, आप मज़ीद इसमें बेसन या ब्रेड क्रम्स ऐड कर सकती हैं, ठीक है। डो ये जो है इस टाइप की होनी चाहिए। अब इसको स्टे दे लें, वेरी गुड, ना भी दें कोई मसला नहीं। हाथों को आपने लगा लेना है कुकिंग ऑयल या घी, ताकि ये आपसे हाथों से चिपके नहीं। अब आपने इसके बना लेने हैं गोल गोल से koftay, ठीक है। तो ये कुछ इस तरह से बन जाएंगे और उसके बाद हम चलते हैं थोड़ी सी ग्रेवी की तरफ, बाद में हम इसको बना लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पे हमें चाहिए कुकिंग ऑयल हाफ कप के करीब, और जब गर्म हो जाएगा तब इसमें दो से तीन प्याज ऐड करेंगे बारीक कटे हुए। अब इन प्याज़ों को आपने ब्राउन, डार्क ब्राउन नहीं करना, लेकिन कच्चा भी नहीं छोड़ना। जब सुनहरी सा कलर आ जाए तब इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। और जब भी अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड किया जाता है तो फ्लेम ज़रा कम कर देते हैं ताकि लहसुन अच्छे से पक सके, उसकी शानदार सी खुशबू आ सके। अब यहाँ पे हमें चाहिए बिल्कुल रेड कलर का खूबसूरत सा टमाटर, दो टमाटर है मीडियम साइज़ के, ये ऐड कर देंगे। और अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वन टीस्पून इसमें हम नमक ऐड कर देंगे, वन टीस्पून ही लाल मिर्च पाउडर वाली जाएगी, हल्दी हाफ टी स्पून ऐड करेंगे। और यहाँ पे हमारे पास काली मिर्च एक चुटकी काफ़ी होगी, ज़ीरा हाफ टी स्पून ऐड करेंगे और खुश धनिया पाउडर वन टीस्पून, ठीक है। और कोई मसाला ऐड करने की ज़रूरत नहीं। इसकी हम थोड़ी सी पकाई करेंगे दो से तीन मिनट जस्ट, ताकि लाल मिर्च की जो है पकाई हो सके, कच्चा दूर हो सके। उसके बाद फ्लेम आपने कर देना है ऑफ और इसमें डाल देना है पानी, क्योंकि जो कोफ्तों की ग्रेवी होती है वो प्लेन वाली होती है, उसमें दाना नहीं होता हरे मसालों का, ठीक है। पानी डालने से ठंडा हो जाएगा, फ्लेम ऑफ है। अब आपने इसको उतार के ग्राइंड कर लेना है ब्लेंडर के अंदर, ठीक हो गया। चले जी, यहाँ पे koftay हमारे जो है वो बन चुके हैं, इनको हमने करना है फ्राई। तो यहाँ पे मीडियम टू हाई फ्लेम के ऊपर कोफ्तों को ऐड करेंगे और ताकि ये अच्छे से ऊपर से स्ट्रॉन्ग हो जाएं, सख्त हो जाएं, यानी कि पक जाएं, टूटे नहीं। उसके बाद आपने फ्लेम को कर देना है लो टू मीडियम, ठीक है। कोफ्तों को पकने के लिए कम से कम आपको बारह से चौदह मिनट चाहिए लो फ्लेम के ऊपर, ठीक है, तब ये अंदर तक पक जाते हैं। ऊपर से कलर डार्क हो आपने फिक्र नहीं करनी। मैं आपको एक बात बताऊं, ये कच्चे कीमे के थे, ठीक है। लोग अक्सर क्वेश्चन पूछते हैं कि कीमा कच्चा था। जी जनाब, जितने भी कबाब होते हैं, ये koftay होते हैं, कच्चा कीमा ही जाता है इनके अंदर और ये अंदर तक कुक हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने इसको तकरीबन तेरह चौदह मिनट पका लिया, निकाल लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये आ, मसाला जिनको हमने पीस लिया था इसको कढ़ाई में ऐड करेंगे और उसके बाद हम इसको लो टू मीडियम फ्लेम के ऊपर पकाएंगे। कब तक? जब तक ऑयल ऊपर नहीं आ जाता और इसका कलर चेंज नहीं हो जाता, ठीक हो गया। जब ये कलर चेंज हो जाएगा तब हमने इसके अंदर दही ऐड करनी है। एक छोटी प्याली अच्छे से फेंट कर इसमें ऐड कर देंगे। इससे एक क्रीमी सा टेक्सचर आ जाता है, फ्लेवर बहुत अच्छा हो जाता है, टेस्ट बहुत बढ़ जाता है। तो हम इसको अब यहाँ पे हमें चाहिए हरी मिर्चें। हरी मिर्चें मैं यहाँ पे ना साबुत ऐड कर रहा हूँ खुशबू के लिए, फ्लेवर के लिए नहीं, क्योंकि इसकी ग्रेवी मैं ज़्यादा डार्क नहीं होने देना चाहता।
अब यहाँ पे पानी ऐड करेंगे क्योंकि यहाँ पे हमने इसमें koftay ऐड करने हैं और थोड़ा सा पानी इसलिए ऐड किया क्योंकि कोफ्तों को भी हमने इसके अंदर पकाना है। कोफ्तों का जो फ्राइंग एक फ्लेवर होता है वो ग्रेवी के अंदर जाता है, जिससे ग्रेवी भी बहुत टेस्टी हो जाती है और koftay भी इससे सॉफ्ट हो जाते हैं। तो बुरकी से तोड़ने से, मतलब रोटी से तोड़ने से ये सॉफ्ट फील होते हैं, जिससे मज़ा आता है। ढक कर रख देंगे लो से फ्लेम के ऊपर, दम लगाना है पाँच से सात मिनट का। उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हमारे जो koftay हैं वो भी सॉफ्ट हो चुके हैं और जो ग्रेवी है उसमें कोफ्तों की फ्राइंग का जो फ्लेवर होता है वो भी जा चुका है। अब यहाँ पे इसमें हम हरा धनिया ऐड करेंगे और शानदार सी हमारी kofta curry masala जो है वो तैयार है। फाइनल लुक की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें, नेमतें और बरकतें जो दूसरे हमारे मकान में मेरे शानदार beef kofta तैयार है, kofta curry तैयार है, kofta masala तैयार है। इसी तरह यमी टेस्टी रेसिपीज़ के लिए, क्विक एंड ईजी रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल के सेक्शन जाइए। दुआओं में याद रखिए। अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।